CBSE ने सुप्रीम कोट को बारवी के नतीजे का फॉर्मुला बताया फॉर्मुला के मुताबिक बारवी का रिजल्ट दसवी, ग्यारवी और बारवी कक्षा में मिले नंबरों के आधार पर तैह होगा दसवी और ग्यारवी में तीन में सबजेक्ट के आधार पर 30-30 फीसिदी अंक दिये जाएंगे ग्यारवी के पांचों विशे का अवरिज लिया जाएगा और बारवी के प्री बोर्ड एक्जाम और प्राक्टिकल का नमबर लिया जाएगा बारवी के नमबर के 40 परसेंट के आधार पर नतीजे आएंगे सी बीएसी बारवी के नतीजे 31 जुलाई तक रिजल्ट घुशित किये जाएंगे और जो बच्चे रिजल्ट से संतुश नहीं होंगे उनको स्थिती सामानने होने पर परिक्षा देने का मौका दिया जाएगा गोरगपुर दौरे के दूसरे दिन सीएम योगी ने टीका करण केंद्र और निर्मानाधीन सदन भवन का निरिक्षिन किया सॉलिट वेस्ट मैनेजमेंट के लिए त्याधु ने कॉम्पैक्टर गोरगपुर महानगर को भेट किया रुटकी में भाजपा विधायक पृदीप बत्रा का चालान काटने वाले दारोगा का ट्रांसफर मंत्री हरक सिंग रावक और सन्नी मान कर्मकार कल्यान बोट के अध्यक्ष आमने सामने मंत्री ने अध्यक्ष के कारեकाल की जाज कराने की बात कही अध्यक्ष ने बोट की सचिफ को हटाने के आदेश के जारी किसानों के विरोध प्रदर्शन के बीच फिर से गाजिपूर बॉर्डर पर जुटने लगी किसानों की भी बुलन शहर से सेकडों किसान पहुंच रहे गाजिपुर बादलपुर सबजी मंडी में किसानों ने पंचायत कर कहा अपकी बार आर पार का अंदोलन उन्नाव पुलिस के पास बचाओ के लिए नहीं है कोई प्रोटेक्टर उन्नाव में ग्रामनों और पुलिस के बीच हुए पत्राव में दिखी पुलिस की लाचारगी टोकरी और स्टूल के सहारे पत्राव से बच्चते दिखे पुलिस कर्मी उन्नाव पुलिस की लापरवाही पर सक्थ हुए डीजेपी बवाल के बीच पुलिस के तौर तरीकों पर जटाई नाराजगी, SP ने थानेदार समेट तीन पुलिस कर्मियों को किया सस्पेंट, ACP से मांगा स्पष्टी करण गाजयबाद की वैशाली में एक्सप्रेस ग्रीन सोसाइटी की छट पर रखी पानी की टंकी फट गई, इसका CCTV भी आया है, लोगों का आरोप है कि टंकी को लेकर कई बार शिकायत की जा चुकी है शावस्ती में राप्ती नदी के पानी में घिरे हैं जिले के दरजनों गाउं, लोग जान पर खेल कर कर रहे हैं आवाजाही भिनगा और तहसील, जमुना रोट पर जमा है दो फीट तक पानी, दरजनों गाउं के लोग बाढ़ के पानी में फसे गाजेपुर में बीती राज से हो रही, जम कर बारिश, बारिश से मौसम हुआ सुहाना, लोगों को भीशन गर्मी से मिली राहत, वहीं बारिश के चलते, लोग अपने घरों में हुए कैद वारनसी में आज की सुबह जमा जम बारिश लेकर आई, उमस भरी गर्मी से जहां लोगों को रहत मिली, वहीं जन जीवन भी ठेहर सा गया, सडक पर जल जमाव से लोगों को परिशानी हो रही है वारणसी में बारिश ने खोली नगर निगम की पोल पहली ही बारिश में तालाब बनी शेहर की सडके चंदॉली में सुबे से जोरदार बारिश हो रही है मुसलाधार बारिश से सडके जलमगन हो गई है वहीं खेतों में पानी भढ़ने से किसानों के चेहरे खेल उठे गोंडा में बाड के खत्रे से लोगों में दहशत जून जुलाई का महीना आते ही बांत किनारे रह रहे ग्रामिनों को डर सताने लगा वहीं जिला प्रशासन बाड से निपटने की तैयारियों में जुटा पुर्वांचल में बीते चार दिनों से लगातार हो रही बारिश और नेपाल के पानी छोनने से राप्ती नदी उफनाई नदी का जलस्तर अचानक भढ़ना हुआ शुरू जलस्तर बढ़ने से नदी के आसपास रह रहे लोगों को सता रहा है बार का खत्रा श्रावस्ती में भी राप्ती नदी अपना रौदर रूप दिखाने लगी जिले के कई गाउं में तेजी से हो रहा कटान अपना अश्याना खुद उजार कर पलायन करने को मजबूर हुए लोग कई मकान नदी के आगोश में समाई पिथोरागर में नैशनल हाईवे टनकपुर 125 घाट पर देहली बैंट के पास सड़क पर आया मलबा पिछले 24 घंटे से बंद है पिथोरागर टनकपुर नैशनल हाईवे रास्ता बंद होने से गाड़ियों की आवाजाही ठप विकासनगर के चकराता समेत पूरे पच्छवा दून में बारिश जारी बारिश से तापमान में गिरावट मौसम विभाग ने बारिश का अलर्ट जारी किया था पहाड़ी इलाकों में बारिश की दीथी चतावनी लगातार दसवे दिन भी संक्रमंट के नए मामले एक लाग से कम दर्च फही मौत का आंकड़ा भी पहले से कम 24 घंटों में 67,208 नए मरीज मिले 2,330 लोगों की मौत 1,3,570 लोग हुए ठीक 16 जून तक 25 करोड 55 लाग वैक्सीन की डूज लगाई जा चुकी है बीते दिन 34,63,000 टीके लगाए गए अब तक करीब 38 करोड 52 लाग कोरोना टेस्ट के जा चुके है 24 घंटे में 19 लाग कोरोना सैंपल जाचे गए देश में कोरोना के टोटल केस हैं 2,97,313,000 अक्टिव मरीजों की तादात हुई 8,26,740 अब तक 2,84,9,670 लोग अस्पिताल से हुए डिस्चार्ट 3,81,903 लोग गवाँ चुके हैं जान यूपी में 24 घंटे में करोना के 336 नए मामले एक दिन में 685 करोना मरीज चीक हुए प्रदेश में 24 घंटे में 2,90,000 से जादा करोना टेस्च हुए ICMR के स्टडी के मताबिक कोरोना की दूसरी लहर ने गर्भवती महिलाओं और हाल ही में बच्चों को जन दे चुकी महिलाओं पर ज्यादा सर डाला गंभीर लक्षन वाले केस और मृत्यूदर भी पहली लहर के मुकाबले इस लहर में ज्यादा चिन्नाई के पास बंदालोर में अरिगनार अन्ना प्राणी उद्ध्यान में एक और शेर की COVID-19 से मौध हो गई चिडिया घर में कोरोना संक्रमट की वज़े से दो हफ्तों में ये दूसरी मौध है इससे पहले एक शेरनी ने दम तोड़ा था कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए पौड़ी जिला अस्पताल में PCVT का सेंटर की शुरुआत PCVT का नवजाद बच्चों को नियूमोकॉकल, नियूमोनिया और दिमागी इंफेक्शन जैसी बीमारी से बचाता है जोनपुर के बतलापुर इलाके में बड़ा सड़क हाथसा बाइक सवार बालू से लदे बेकाबू ट्रक की चपेट में आए दो लोग, हाथसे में दो लोगों की मौत, एक की हालत गंभीर अस्पताल में भरती प्रयाग राज में कीड गंज इलाके में ट्रांसफॉर्मर में लगी आग, आग इतनी भेंकर थी कि उचकी लपतें दूर तक उठती दिखी आग ने पास में खड़ी एक कार को भी अपनी चपेट में लिया फैब्रिगेट की गाड़ियों ने करीब आदे घंटे बाद आग पर काबू पाया शॉट सर्किट से आग लगने की आशंका, आग से इलाके में मची अफ्रा तफ्री फर्दोई के कोदवाली शहर शेत्र में जूते चपल की दुकान में अचानक भेंकर आग लग गई, आग लग दे से दुकान में रखा सारा समान जुलकर खाक हो गया दमकल दस्ते की मदद से आग पर काबू पाया गया लखनाओ के चार बाग रेलवे स्टेशन पर बड़ा हादसा टलान नौचंदी एक्स्प्रेस पच्री से उत्री, प्रयागराज से चल कर मेरट जा रही थी ट्रेन, ट्रेन में सवार सभी आत्री सुरक्षित गोरकपुर के गीडा थाना शेत्र में कार डिवाइडर पर चड़ गई हाथ से के बाद शीशा तोड़कर ज्राइवर और उसमें मौजूद महिला को भार निकाला गया HRD मिनिस्ट्री का बोर्ड लगा है मतुरा के गोवरधन इलाके में जोपड़ी गिरने से दो साधू दबे थान्य लोगों ने साधूं को मलबे से बहार निकाला एक साधू की मौद दूसरा गंभी रूप से घाय अस्पिताल में चल रहा इलाज सोनभद्र के सामुदाइक स्वास्त केंद्र पर मरीज की इलाज के अभाव में मौथ हो गई परीजनों ने इलाज में लापरवाही का आरोप लगाया उनका कहना है कि डॉक्टरों के होने के बावजूद इलाज नहीं मिला बरेली में तीन दिनों तक बच्चे भूग से तड़पते रहे और पिता फासी पर लटका रहा पिछले साल लॉक्टाउन में पिता की नौकरी चूट गई थी और पत्नी से आए दिन छगड़ा होता था अलिगड में एक परिवार पर कोरोना और लॉक्टाउन के सबसे बड़ी मार मा और पांच बच्चों को दस दिन तक नहीं मिली रोटी तब यद खराब हुई तो पूरे परिवार को जिला अस्पताल में भरती कराये गया इस पूरे मामले पर अलिगड के डियेम चंद्र भूशन सिंग ने कहा तैसीलदार ने मौके पर जाकर 5000 की धनराशी परिवार को दी है और उनका अंतोद एकार्ट भी जारी किया है जेवर एर्पोर्ट के लिए जमीन अधिगरहन का काम पूरा 98% जमीन का अधिगरहन पूरा अगले कुछ दिनों में एर्पोर्ट की जमीन की जाएगी हैंटोवर तीन साल में एर्पोर्ट पूरा बनने क्यों मीट मायावती ने ट्वेट कर सपा पर साधा निशाना लिखा सपा मीडिया में बने रहने की कोशिश में लगी है दूसरी पार्टी से निशकासित लोगों को अपनी पार्टी में शामिल कर रही है सपा मुख्या को अब अपने स्थान्य नेताओं पर भरोसा नहीं है जागेश्वर से विधायक गोविन सिंग कुंजवाल का बड़ा बयान कहा इंदिरा रिदेश के बेटे सुमित पर अधूरे काम को पूरा करने का जिम्मा इंदिरा रिदेश की राजनेतिक दरोहर को आगे बढ़ाएंगे सुमित राजसबस सांसद और बीजेपी के राश्र मीड़ा प्रभारी अनल बलूनी ने 2022 विधानसबस चुनाओं में 2017 से अधिक सीट लाने का दावा किया उन्होंने कहा कि विधानसबस चुनाओं में बीजेपी की सीट में इजाफा होगा रूसी राश्रपती व्लादिमीर पोतीन और अमेरिकी राश्रपती जो बाइडन ने बुद्वार को मुलाकास की इस दोरान उन्होंने अपने देशों के राजदूतों को उनके पदों पर वापस भेजने और परमाणू हत्यारों को समिती करने वाले दोनों देशों के बीच अंतिम संधी को बदलने के मुद्दे पर सहमती जुताई भारतिय मूल के अमेरिकी नागरिक और माइक्रोसोफ्ट के सीएओ सत्या नडेला को एक और मुकाम हासिल हुआ माइक्रोसोफ्ट ने उन्हें अपना चेर्मेन बना दिया है नडेला जॉन थॉम्सन की जगा लेंगे लाल नेशान पर खुला शेर बजार सेंसेक्स 282 अंक लुड़का 52,219 के लेवल पर हुई शुड़वा निफ्टी 89 अंकों की गिरावट के साथ 15,678 के सर पर खुला 587 शेरों में तेजी 1160 शेरों में गिरावट 95 शेरों में कोई बदलाव नहीं वाट्साप अब जल्दी ब्लू कलर में नज़र आएगा जिससे चैटिंग एक्सपीरियंस बदल जाएगा कमपनी अपने अप पर नोटिफिकेशन इंटरफेस में कुछ चेंज करने जा रही है अप पर मिलने वाली नोटिफिकेशन का लोगो और बैच भी नए कलर में दिखेगा रोनाल्डो के बाद अब फ्रांस के मिडफील्डर पॉल पोगबा ने प्रस कॉन्फरिंच शुरू होने से पहले टेबल पर रखी बियर की बॉटल को हटाया ये विडियो सोशल मीजा पर वारल हुआ जहां कुछ लोग उनकी तारीफ कर रहे हैं तो कुछ आलोचना कर रहे हैं